हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका Uttarakhand GK very easy tricks में। तो UKSSSC का एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है संवाद 47, जिसकी पत्रांक संख्या है तीन सौ इक्यानवे और डेट है 10 अगस्त 2020 की दोस्तों। लेकिन ये जो संवाद का नोटिफिकेशन है ये आज ही रिलीज हुआ है, भले ही इसमें डेट 10 अगस्त 2020 की हो, अभी आपको इस साइट पर भी अवेलेबल नहीं हो पाएगा, लेकिन व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से ये अवेलेबल हो चुका है। जो कि संबंधित है दोस्तों, जो अभी हाल ही में एक सौ अट्ठावन पदों पर विज्ञप्तियां आई थी UKSSSC के द्वारा, जिसकी अंतिम तिथि 14 सितंबर है, उसके संबंध में। तो stenographer की वो पोस्ट थी, उसमें स्टेनो चाहिए थी। स्टेनो के साथ साथ ही दोस्तों इंटर आपकी उसमें क्वालिफिकेशन थी, और क्वालिफिकेशन में जो सबसे बड़ा डाउटफुल एक क्वेश्चन था वो था एक वर्ष का कंप्यूटर का सर्टिफिकेट या एक वर्षीय कंप्यूटर पाठ्यक्रम में डिप्लोमा होना चाहिए, लिखा था नोटिफिकेशन में। तो उसी के संबंध में UKSSSC का संवाद 47 है और UKSSSC ने दोस्तों क्लियर कर दिया है कि वह चाहते हुए भी इसकी क्वालिफिकेशन में चेंज नहीं कर सकता है। UKSSSC इसके क्वालिफिकेशन में चेंज क्यों नहीं कर सकता है? क्योंकि दोस्तों जो क्वालिफिकेशन होती है वो डिपार्टमेंट UKSSSC को ऑफर करके देता है। डिपार्टमेंट के द्वारा जो भी क्वालिफिकेशन या जो भी स्टैंडर्ड आयोग को दिया जाएगा, आयोग बिना डिपार्टमेंट से कंसर्न किए या बिना डिपार्टमेंट की अनुमति के उसको संशोधित नहीं कर सकता है। उसी के संबंध में हमारा संवाद 47 है। तो अगर आपके पास कंप्यूटर का एक वर्ष का डिप्लोमा है तो सही है। अब आप लोगों में से काफी सारे लोगों को यह भी डाउट था दोस्तों कि एक वर्ष का कंप्यूटर डिप्लोमा तो हमारे पास है, लेकिन कौन से इंस्टीट्यूट से वो वैलिड होगा, तो आयोग के द्वारा या फिर शासन के द्वारा अभी तक ये जानकारियां नहीं दी गई हैं। जैसा कि अपर निजी सचिव में हुआ, वहां पर भी एक वर्षीय कंप्यूटर डाटा मांगा गया था, लेकिन कुछ समय बाद जितने भी लोगों ने प्रीलिम्स एग्जाम क्वालिफाई किया हुआ था उसमें से मैक्सिमम लोग वहां से बाहर कर दिए गए थे, क्योंकि उनके पास जो कंप्यूटर सर्टिफिकेट था वो ऑथराइज्ड यूनिवर्सिटी या फिर गवर्नमेंट अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी से नहीं था। तो इस बार क्या कंडीशन रहेगी इसके बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है। UKSSSC का भी जो ये संवाद है उसमें उसने कुछ हद तक ये चीज़ें क्लियर की हुई हैं, जो कि हम सबसे पहले बात कर लेते हैं। देखिए विषय है यहाँ पे वैयक्तिक सहायक के पद पर एक वर्षीय कंप्यूटर पाठ्यक्रम अर्हता के संबंध में उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा विज्ञापन संख्या के तहत विभिन्न विभागों में इंटरमीडिएट स्तर के एक सौ अट्ठावन पदों पर विज्ञप्ति को प्रकाशित किया गया था। उक्त विज्ञापन के प्रस्तर पर शैक्षिक अर्हता हाई स्कूल सॉरी हाई शैक्षिक अर्हता इंटरमीडिएट थी या फिर उसके समकक्ष आपको किसी भी परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए थी। इसी के साथ साथ आपको दोस्तों हिंदी आशुलेखन यानी कि स्टेनो में 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड होनी चाहिए थी। साथ ही साथ कंप्यूटर में जो आपकी टाइपिंग है वो 4000 की डिप्रेशन पर आवर होनी चाहिए थी। इसी के साथ साथ दोस्तों किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से एक वर्षीय कंप्यूटर पाठ्यक्रम उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। अभ्यर्थियों के द्वारा इस मामले में सूचना का अधिकार अधिनियम तथा अन्य माध्यमों से जानकारी प्राप्त की जा रही है। इसकी मुख्य समस्या शायद यही है कि उनके पास जो कंप्यूटर प्रमाण पत्र है वह स्वीकार होगा या नहीं। देखिए आप लोगों की जो भी प्रॉब्लम थी ये कंप्यूटर सर्टिफिकेट स्वीकार होगा या नहीं, इस मामले में आयोग की ओर से यह स्पष्ट करना अवगत है कि प्रत्येक चयन सेवा नियमों व चयन प्रक्रियाओं से संबंधित नियमों के अधीन होता है। वह नियम बनाने का कार्य राज्य सरकार या संबंधित विभागों का है।
आयोग इन नियमों के अंतर्गत चयन प्रक्रिया अपनाता है। यानी कि देखिए आयोग ने खुद ये चीज़ क्लियर नहीं करी। कल के दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इसमें आयोग को ही करना है, लेकिन आयोग यहाँ पर ये एक चीज़ क्लियर करके नहीं दे रहा है कि कौन सा जो सर्टिफिकेट है उसे अप्रूव्ड कराया जाएगा या अप्रूव्ड माना जाएगा। इस मामले में राज्य सरकार द्वारा अधीनस्थ कार्यालय वैयक्तिक सहायक संवर्गीय कर्मचारी सेवा भर्ती नियमावली 2018 के प्रस्तर संख्या 9 में शैक्षिक अर्हता संबंधित नियम निम्नानुसार है। सीधी भर्ती के लिए यह आवश्यक है कि अभ्यर्थी ने उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद अथवा उत्तराखंड शिक्षा एवं परीक्षा परिषद की इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष घोषित कोई अन्य उत्तीर्ण परीक्षा की हो। के साथ साथ हिंदी आशुलेखन में न्यूनतम गति 80 वर्ड पर मिनट तथा कंप्यूटर पर हिंदी टंकण यानी कि टाइपिंग आपकी 4000 की पर की डिप्रेशन पर आवर की गति होनी चाहिए। किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से आपके पास एक वर्ष का कंप्यूटर सर्टिफिकेट उत्तीर्ण होना अनिवार्य अर्हता होगी। और आयोग के द्वारा इसी के संबंध में नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें कि आयोग को खुद ही ये क्लियर नहीं है कि यार ये चीज कौन सा सर्टिफिकेट इसमें अप्रूव्ड रहेगा। देखिए यहाँ पर लिखा गया कि कंप्यूटर प्रमाण पत्र वह स्वीकार होगा या नहीं होगा, और आयोग कह रहा है कि हम डिपार्टमेंट को अपनाएंगे, लेकिन आयोग को ही तो फाइनल टाइम पे उसमें वेरिफिकेशन करना है। तो दोस्तों अभी भी ये क्लियर नहीं है कि कौन सा सर्टिफिकेट आपका अप्रूव्ड होगा, लेकिन अब आपके पास सर्टिफिकेट जो भी है आप उसी सर्टिफिकेट से आवेदन कर दीजिए, क्योंकि ना तो आप आपका सर्टिफिकेट बन जाए बन पाएगा, और बन भी पाएगा तो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से तो बनने का सवाल ही नहीं होता है। आपने जहां से भी टाइपिंग की हुई है या फिर आपने जहां से भी एक साल का कंप्यूटर सर्टिफिकेट किया हुआ है, वह सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आप उसे अपलोड कर सकते हैं, वरना फॉर्म सर्टिफिकेट बिना अपलोड हुए भी भर जा रहा है। तो अगर आप ऐसे नॉर्मली भी फॉर्म भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं। और अगर आपको स्टेनो आती है, अगर आपकी तैयारी अच्छी है और कंप्यूटर सर्टिफिकेट भी है आपके पास, तो वो तो फिर और अच्छी चीज़ है। आयोग के द्वारा यहाँ पर फिर एक चीज़ कही गई है कि आयोग को इस नियम में परिवर्तन या छूट देने का अधिकार नहीं है। वह नियम से स्पष्ट है कि वे अभ्यर्थी ही पात्र होंगे जिसके पास राज्य या केंद्र सरकार या उसके द्वारा अधीनस्थ संस्था से प्रदत्त मान्य प्राप्त संस्थान से किया हुआ एक वर्ष का कंप्यूटर डिप्लोमा हो। अगर हम दोस्तों कंप्यूटर डिप्लोमा की बात करें तो एक वर्ष का तो वैसे मेरे ख्याल से कोई डिप्लोमा होता नहीं है, एक वर्ष का साल ही एक सर्टिफिकेट हो सकता है, ठीक है। और इसी के साथ साथ आयोग के द्वारा एक आ गया यहाँ पे कि राज्य द्वारा अप्रूव्ड। अब आप लोग ये भी कंफ्यूजन होंगे कि जो जहां से हमने कंप्यूटर सर्टिफिकेट किया है क्या वो स्टेट अप्रूव्ड है, तो आप अपने जहां से आपने कंप्यूटर कोर्स किया है उससे पता कर सकते हैं कि जो आपकी संस्था है क्या वो स्टेट अप्रूव्ड है, क्या वो कल के दिन आपको हेल्प कर सकते हैं कहीं पर अगर आयोग आपको निलंबित करता है तो, या इसके संबंध में आयोग के द्वारा आगे अगर कोई भी जानकारी प्रदत्त की जाएगी तो आपको निश्चित ही बताई जाएगी दोस्तों। लेकिन यहाँ पर फिलहाल UKSSSC ने यह तो साफ कर दिया है कि जो आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए वो अप्रूव्ड होना चाहिए गवर्नमेंट कॉलेजेस सॉरी या फिर गवर्नमेंट के अधीन होना चाहिए, या केंद्र सरकार या फिर राज्य सरकार के अधीन। यानी कि जो आपने जहां से भी आपने कंप्यूटर सर्टिफिकेट किए लिया है वो जो आपकी संस्था है वह वैलिड होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपका सर्टिफिकेट फर्जी हो तो हो सकता है आपको फिर वहां से सिलेक्शन के बाद रेस्टिकेट भी कर दिया जाए। अभिलेख सत्यापन के समय संबंधित संस्थान मान्य मान्यता प्राप्त है या नहीं, यह प्रमाणित करने का प्रथम दायित्व भी अभ्यर्थी का ही है जिससे उन्होंने प्रमाण पत्र प्राप्त किया है। तो बात वही है, देखिए यहाँ पर भी UKSSSC ने स्पष्ट कर दिया है कि आपने जहां से भी कंप्यूटर कोर्स किया हुआ है आप वहाँ से पता कर सकते हैं कि जो आपका संस्थान है क्या वो सरकार द्वारा प्रमाणित है। यहाँ पर इसी यही लिखा गया आयोग ने कि अभिलेख सत्यापन या फिर जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय पे भी संबंधित संस्थान जिसमें से आपने किया हुआ है मान्यता प्राप्त है या नहीं है, यह प्रमाणित करने का प्रथम दायित्व भी अभ्यर्थी का ही रहेगा जिससे उन्होंने प्रमाण पत्र जारी किया है। अभ्यर्थियों के उपयोगार्थ इस मामले में स्थिति स्पष्ट की जा रही है। अभी भी इसमें दोस्तों कार्य चल रहा है, लेकिन अभी ऐसा कोई भी ऑफिशियली नोटिफिकेशन नहीं आया है और दस आठ दो हज़ार बीस का ये नोटिस है, तो हो सकता है दोस्तों ये ओल्ड नोटिस हो, आयोग ने इस कारण भी साइट पर पहले ही अपलोड किया हुआ हो या फिर उसके बाद साइट से डिलीट कर दिया और आगे कोई इन्फॉर्मेशन आयोग के द्वारा आप लोगों को दी जाएगी। तो जैसे ही कोई नई इन्फॉर्मेशन आएगी हम आपको फिर से अपडेट दे देंगे दोस्तों। लेकिन यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन थी कंप्यूटर सर्टिफिकेट के संबंध में वो मैंने आप लोगों को साझा कर दी है। तो अगर आपके पास है तो आप भर सकते हैं और साथ में पहले कंफर्म जरूर कर लीजिएगा जहाँ से आपने किया हुआ है कि जो आपकी संस्था है वह गवर्नमेंट अप्रूव्ड है या नहीं है, क्योंकि अगर आपकी गवर्नमेंट अप्रूव्ड नहीं होगी तो हो सकता है कि सिलेक्शन के बाद आप लोगों का सिलेक्शन रुक जाए, आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बाहर हो जाएं, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहेगा इतनी मेहनत करने के बाद में, जहां पर आपको पेपर भी क्वालिफाई करना है, टाइपिंग भी क्वालिफाई करनी है और साथ में स्टेनो भी क्वालिफाई करना है। तो जैसे भी कोई नेक्स्ट डेट मिलेगी या नेक्स्ट अपडेट मिलेगी इसके रिगार्डिंग हम आपको वीडियो के माध्यम से बता देंगे। So thank you friends, thanks for watching video, see you next time.